मैं doctor Alka Pareek, associate professor home science, Government Girls College Sikandra Dausa. Foods and Nutrition की क्लास में हम आज पढ़ेंगे कि कैलोरिक वैल्यू ऑफ Foods क्या होता है और किस प्रकार भोज्य पदार्थों में उपस्थित ऊर्जा मान को की गणना किस प्रकार से की जाती है। पिछली क्लासेस में हमने देखा कि ऊर्जा को नापने की इकाई का नाम होता है कैलोरी और इसे इस प्रकार परिभाषित किया जाता है कि एक किलो पानी के तापक्रम को एक डिग्री सेंटीग्रेड तक बढ़ाने के लिए आवश्यक ऊष्मा की मात्रा को एक किलो कैलोरी कहा जाता है। ये कैलोरीज सभी भोज्य पदार्थों में होती हैं, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट्स हों, प्रोटीन्स हों, फैट्स हों, या हम यूँ कहें कि भोजन में हम जो भी cereals, pulses, fruits, vegetables, fats consume करते हैं, उन सभी के अंदर कैलोरीज होती हैं, किसी में कम और किसी में ज़्यादा। इन कैलोरीज को नापने के लिए बॉम्ब कैलोरीमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। बॉम्ब कैलोरीमीटर क्या है? बॉम्ब कैलोरीमीटर एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे कि जिस भी भोज्य पदार्थ का ऊर्जा मूल्य हमें ज्ञात करना होता है उसे वे करके और बॉम्ब कैलोरीमीटर के अंदर रख दिया जाता है। बॉम्ब कैलोरीमीटर में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन होती है और इलेक्ट्रिक वायर्स की सहायता से जिस भोज्य पदार्थ का ऊर्जा मूल्य ज्ञात करना है उसे पूर्णतः जला दिया जाता है। वेसल के चारों तरफ पानी होता है जो कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ-साथ पानी भी गर्म हो जाता है। चेंज इन टेम्परेचर को मेजर कर लिया जाता है और उसके बाद में भोजन का ऊर्जा मूल्य ज्ञात किया जाता है। बच्चों, इस डायग्राम में आप बॉम्ब कैलोरीमीटर अच्छी तरह से देख सकते हैं। बॉम्ब कैलोरीमीटर एक प्रकार का स्टील का भारी बर्तन होता है। इसमें अंदर की तरफ प्लैटिनम की पॉलिश की हुई होती है। इसका एक ढक्कन होता है और भोजन की एक निश्चित मात्रा को अलग स्टील के बर्तन में रखकर बॉम्ब के अंदर रख दिया जाता है।
यह बर्तन ताप का कुचालक होता है। इसके चारों तरफ़ निश्चित मात्रा में पानी भरा जाता है। बॉम्ब को ऑक्सीजन की उपस्थिति में चार्ज किया जाता है तथा भोजन को विद्युत तार से जलाया जाता है। इससे भोजन में उपस्थित कार्बनिक तत्व जैसे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा जलकर ऊष्मा उत्पन्न करते हैं। यह ऊष्मा भोज्य पदार्थ वाले बर्तन के बाहर उपस्थित जो जल होता है उसके द्वारा ग्रहण कर ली जाती है, जिससे पानी का तापक्रम बढ़ जाता है। यह बढ़ा हुआ तापक्रम जल में लगे थर्मोमीटर, आप देख रहे हो चित्र के अंदर जल में थर्मोमीटर लगा हुआ है, तो ये बढ़ा हुआ टेम्परेचर थर्मोमीटर के द्वारा रीड कर लिया जाता है और बढ़े हुए तापक्रम से ऊष्मा भी ज्ञात कर ली जाती है। यह ऊष्मा बॉम्ब में रखे गए भोजन की निश्चित मात्रा के जलने से उत्पन्न हुई ऊष्मा होती है। तो बच्चों, इस प्रकार कार्बोहाइड्रेट, वसा या प्रोटीन किसमें कितनी ऊर्जा है, यह बॉम्ब कैलोरीमीटर के द्वारा ज्ञात कर लिया जाता है। और हम ये भी देख सकते हैं कि किसी भी पर्टिकुलर भोज्य पदार्थ के अंदर कितनी एनर्जी है। बॉम्ब कैलोरीमीटर से जो भोजन का ऊर्जा मूल्य ज्ञात किया जाता है उसे भोजन का वास्तविक ऊर्जा मूल्य कहा जाता है। और इस प्रकार कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन का वास्तविक ऊर्जा मूल्य डिफरेंट होता है, सभी का भिन्न भिन्न होता है। आप लोगों की सुविधा के लिए बॉम्ब कैलोरीमीटर को इस तरह से दर्शाया गया है, जिसमें कि मोटराइज्ड स्टिरर है, इलेक्ट्रिक लीड्स हैं जिससे कि वायर्स होते हैं जिनसे कि फूड सब्सटेंस को बर्न किया जाता है, थर्मोमीटर लगे हुए हैं, ऑक्सीजन इनलेट होती है, पूरे बॉम्ब कैलोरीमीटर के अंदर ऑक्सीजन की सप्लाई होती है जिससे कि भोजन का पूर्ण कंबशन हो जाता है, अर्थात भोजन पूरी तरह से जल जाता है और जलने के बाद उसमें कितनी ऊष्मा है वो ज्ञात कर ली जाती है। अब आप जब इसकी स्टडी करेंगे तो आपके सामने एक और टर्म आएगी जिसे बोलते हैं भोजन का शारीरिक ऊर्जा मान, physiological fuel value of food.
शरीर में भोजन से प्राप्त ऊर्जा की मात्रा कैलोरीमीटर द्वारा मापी गई ऊर्जा की मात्रा, जो कि भोजन का वास्तविक ऊर्जा मूल्य कहलाता है, से कम होती है। क्योंकि हमारे शरीर में पाचन एवं चयापचय के दौरान ऊर्जा प्रदान करने वाले तत्वों का कुछ अंश नष्ट हो जाता है। हमारे शरीर में आहार में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट का 98 परसेंट, वसा का 95 परसेंट और प्रोटीन का 92 परसेंट भाग ही अवशोषित हो पाता है। एक बार फिर से ध्यान से सुनिए कि हम आहार में जितना भी कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, उसका अट्ठानवे प्रतिशत एब्जॉर्ब हो पाता है। इसी तरह से वसा का पचानवे परसेंट और प्रोटीन का 92 प्रतिशत भाग ही एब्जॉर्ब हो पाता है या अवशोषित हो पाता है। इसके अलावा प्रोटीन के चयापचय से उत्पन्न पदार्थ जैसे कि यूरिया, अन्य नाइट्रोजन युक्त पदार्थ के रूप में 1.25 किलो कैलोरीज पर ग्राम के बराबर शरीर से मूत्र के द्वारा निकल जाती है। कितना कि प्रोटीन का जो एंड प्रोडक्ट होता है वो यूरिया होता है और यूरिया के द्वारा 1.25 कैलोरीज पर ग्राम यूरिन के द्वारा शरीर में निकल जाती है। तो इसीलिए कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट इनका वास्तविक ऊर्जा मूल्य कितना होता है? कार्बोहाइड्रेट का 4.1, वसा का 9.45 और प्रोटीन का 5.65। लेकिन आप टेबल के अंदर देख रहे हैं कि actual calorie value, actual calorie value यानी कि एक्चुअल में कार्बोहाइड्रेट से कितनी कैलोरीज मिलती हैं हमें? 4 किलो कैलोरीज। वसा से कितनी मिलती हैं? 9 किलो कैलोरीज। और इसी तरह से एक ग्राम प्रोटीन से 4 किलो कैलोरीज तक ऊर्जा मिल पाती है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जैसा हमने पहले बताया कि कार्बोहाइड्रेट्स की डाइजेस्टिबिलिटी 98 परसेंट, फैट की 95 परसेंट और प्रोटीन की सबसे कम 92 परसेंट होती है। और इसके अलावा प्रोटीन का निष्कासन यूरिया के रूप में होता है जो कि 1.25 किलो कैलोरीज पर ग्राम होता है। और इसीलिए बॉम्ब कैलोरीमीटर से जो ऊर्जा मिलती है हमें और वास्तविक ऊर्जा मूल्य जो शरीर से आ, हमें प्राप्त होती है उनके अंदर हमेशा ये डिफरेंस देखा जाता है। इसके अलावा कैलोरिक वैल्यू को और भी दो तीन चीज़ें हैं जो प्रभावित करती हैं। इनमें से फर्स्ट होता है जल यानी वाटर।
खाद्य पदार्थ में उपस्थित कैलोरीज जल की मात्रा पर निर्भर करती हैं। जिन खाद्य पदार्थों में जल अधिक होता है, जैसे दूध आदि, उनमें कम कैलोरीज उपस्थित होती हैं। दूसरी तरफ कम जल जल वाले खाद्य पदार्थ जैसे कि अनाज, दालें आदि, इनमें कैलोरीज अधिक होती हैं। तो क्या मतलब हुआ इसका कि जिनमें वाटर कंटेंट ज़्यादा होता है भोज्य पदार्थों में, उनके अंदर कैलोरीज कम होती हैं और वाइस वर्सा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात यह है कि तलने के पश्चात भोजन भोजन का कैलोरी मूल्य बढ़ जाता है, क्योंकि जब भी हम फ्राइंग करते हैं तो उसके अंदर ऑयल का इस्तेमाल होता है और हमने पढ़ा कि फ़ैट के द्वारा एक ग्राम से नाइन किलो कैलोरीज ऊर्जा मिलती है। तो इसलिए जब भी हम भोज्य पदार्थ को फ्राई करते हैं तो उसका कैलोरी मूल्य बढ़ जाता है। तीसरी बात, प्राकृतिक रूप से उपस्थित कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन की मात्रा भी कैलोरी मूल्य को प्रभावित करती है। खाद्य पदार्थ में यदि वसा की मात्रा अधिक है तो उसका कैलोरी मूल्य अधिक होता है। जैसे घी में वसा की मात्रा मक्खन से अधिक होती है तो घी में अधिक कैलोरीज देता है। तो इस तरह से अगर जल जल की मात्रा अगर खाद्य पदार्थ में अधिक होगी तो उसका कैलोरिक मूल्य कम होगा, लेकिन जितनी अधिक क्वांटिटी घी, तेल, वसा की होगी उतना ही भोजन का कैलोरिक मूल्य अधिक होगा। तो बच्चों, आज की क्लास में हमने पढ़ा कि वास्तविक ऊर्जा मूल्य क्या होता है, शारीरिक ऊर्जा मूल्य क्या होता है और किस प्रकार से हम बॉम्ब कैलोरीमीटर की सहायता से Foods की Fuel Value को ज्ञात करते हैं। आज के लिए इतना ही। Thank you.